नमस्कार देवी सज्जनों, मैं नितिन कुमार Roorkee Hub में आपका स्वागत करता हूं। दोस्तों, आपने देखा ही होगा कि रुड़की में बहुत से मुद्दे गरमाए हुए हैं और उन मुद्दों पर बहुत सी बातें हुई हैं। राजनीतिक बातें भी हुई हैं, जो ब्राह्मण समाज से आते हैं उनसे भी बात की गई है। आप देखिए, जो सिविल लाइन का मुद्दा है, चंद्रशेखर आज़ाद का जो चौक शिफ्ट किया गया था वह अभी गरमाया हुआ है और जल्दी ही वहाँ पर मूर्ति स्थापित होने वाली है। ब्राह्मण समाज जिन्होंने इसकी मुहिम शुरू की थी, उन्होंने 27 फरवरी को वहाँ पर हवन कार्यक्रम रखा है, क्योंकि पुण्यतिथि 27 तारीख को ये चंद्रशेखर आज़ाद की। इसी बारे में आज हम बात करेंगे आचार्य रजनीश शास्त्री जी से कि उनका क्या कहना है कि ये मुद्दे शहर में होने चाहिए थे या नहीं, और प्रदीप बत्रा जो यहाँ के नगर विधायक हैं, इन पर वो बोलने से कतराते हैं। आप जानिए रजनीश शास्त्री जी की राय। सर
धन्यवाद आप सभी Roorkee Hub के दर्शकों का और Roorkee Hub की पूरी टीम बहुत बधाई की पात्र है।
जी। जी।
पिछले कई दिनों से जो हमारे रुड़की के बड़े चर्चित मुद्दे हैं, उन मुद्दों को आपने बड़ी प्रमुखता से उठाया भी है, उसके लिए आप बधाई के पात्र हैं।
जी। जी। जी।
और जहाँ तक मैं समझता हूँ, रुड़की की राजनीति पिछले कई दिनों से गरमाई हुई अनेक मुद्दों को लेकर के।
जी।
देखिए, ब्राह्मण समाज का जहाँ तक प्रश्न है, सीधी सी बात है, जो हमारे महापुरुष लोग हैं जिनका हम अनुसरण करते हैं, अनुकरण करते हैं, जिन्होंने अपने प्राणों को न्यौछावर कर दिया देश के लिए, धर्म के लिए, ऐसे महापुरुषों का अपमान ब्राह्मण समाज कभी भी सहन नहीं करेगा।
जी। जी। जी।
और उसके लिए जहाँ तक भी प्रयास करना होगा, हम पूरी तरह से उसके लिए प्रयासरत हैं। हमारी पूरी टीम उसके लिए प्रयासरत है और हमारे कई बार बातचीत भी हुई है।
जी।
और जहाँ तक रुड़की नगर विधायक प्रदीप बत्रा जी का प्रश्न है, बड़े अच्छे संबंध हैं हमारे से उनके, और ठीक अच्छे व्यक्तित्व के व्यक्ति हैं, ऐसी बात नहीं, धर्मप्रिय हैं और हमारा आशीर्वाद हमेशा उनके साथ है।
जी। जी।
उन्हें भी हम इस बारे में अवगत करा चुके हैं, पहले भी कई बार मिल चुके हैं और आगे भी हम उनसे निश्चित रूप से इस बारे में और कहेंगे। और 27 तारीख जो कि चंद्रशेखर आज़ाद जी की पुण्यतिथि है, उस तिथि पर हमने एक विचार रखा है, क्योंकि धर्मेण हन्यते व्याधि, धर्मेण हन्यते ग्रह, धर्मेण हन्यते शत्रु, यतो धर्मम ततो जया। तो यज्ञ भूमि शुद्धि, मन शुद्धि, बुद्धि शुद्धि हेतु हम यज्ञ का कार्यक्रम ब्राह्मण समाज के द्वारा रख रहे हैं। अखिल भारतीय ब्राह्मण महासभा, युवा जागृति ब्राह्मण संगठन और जो भी हमारे जितने भी हमारे दल हैं ब्राह्मण समाज के, वो सब इकट्ठे होकर के वहाँ पर एक बुद्धि शुद्धि यज्ञ और हवन के द्वारा जहाँ तक भी ये हवन की पूरी खुशबू जाएगी, निश्चित रूप से पूरा वातावरण शुद्धि होगा और रुड़की का वातावरण भी शुद्ध हो, इसके लिए हम प्रयासरत रहेंगे। और वहाँ पर भूमि पूजन के साथ ही यज्ञ का आयोजन किया जाएगा और प्रण लेंगे कि जो आज़ाद जी का पुरानी जो चौक जहाँ पे उनकी मूर्ति स्थापित थी वहीं पर उस मूर्ति को स्थापित करेंगे।
जी।
क्योंकि यदि इस प्रकार से इन मूर्तियों को उठाया गया, यहाँ से वहाँ लगाया गया, वहाँ से वहाँ लगाया गया, तो उन महापुरुषों की अवहेलना ब्राह्मण समाज कतई बर्दाश्त नहीं करेगा।
जी।
इसके लिए जहाँ तक भी संघर्ष होगा हम प्रयासरत रहेंगे और उसके लिए हम कठिन से कठिन परिश्रम करेंगे।
जी। जी। युवाओं के दिलों में राज करते हैं चंद्रशेखर आज़ाद। आपको बता देना चाहता हूँ कि निष्पक्ष पत्रकारिता के लिए ये ज़रूरी होता है कि सभी का पक्ष जाना जाए कि उनका क्या कहना है और दूसरे का क्या कहना है। यही निष्पक्ष पत्रकारिता होती है। आपको बता देना चाहता हूँ कि वहाँ पर हमारे जो वरिष्ठ पत्रकार हैं संदीप तोमर जी, उन्होंने वहाँ पर कवरेज की थी। वहाँ पर अंडों की ठेली लगी हुई थी दोस्तों, और शाम के टाइम वहाँ पर शराब पी जा रही थी। इसीलिए हमने ये मुद्दा उठाया भी कि वो जगह खाली करा देनी चाहिए और उस पर अवैध रूप से कोई ठेली वगैरह नहीं लगनी चाहिए। और प्रदीप बत्रा इस बात से भी बचे कहने में कि वहाँ पर उनका कोई रोल नहीं है, वो ठेली उन्होंने नहीं लगवाई या नगर निगम ने नहीं लगवाई। गौरव गोयल जी ने भी साफ कहा कि जो भी एसडीएम डीएम साहब जो इस कमेटी में थे वो जो निर्णय लेंगे वो स्वतः ही एकदम माना जाएगा और वहाँ पर मूर्ति स्थापित की जाएगी। और यही बात हम पंडित जी से पूछना चाहते हैं कि क्या ऐसे स्थलों पर ये ऐसे चीज़ें होनी चाहिए या नहीं होनी चाहिए, उनका क्या कहना है, आप सुनिए। जी।
देखिए, ये महापुरुषों का अपमान है।
जी।
और जो चलो जो भी विधायक जी के एक माइंड में रहा हो, मस्तिष्क में रहा हो, रुड़की का विकास करना उनका दायित्व है, वो जनप्रतिनिधि हैं और जनता के हित के कार्य भी वो निश्चित रूप से करते ही आ रहे हैं और धर्म सज्जन प्रवृत्ति के हैं निश्चित रूप से।
जी। जी।
लेकिन कुछ राजनेता जो नए नए बने हैं आजकल राजनीति में, वो तो केवल अपना केवल एक जो है प्रयास और एक अपना जो प्रचार कर रहे हैं।
जी। जी।
तो देखिए, ऐसे लोगों से तो मैं कोई बात करना नहीं चाहता हूँ।
जी।
और जहाँ तक आपने प्रश्न पूछा है कि यहाँ भाई इस तरह का वहाँ पर जो है गंदगी फैली हुई है, पसरी हुई है चारों तरफ से, तो निश्चित रूप से ऐसा नहीं होना चाहिए और हमारा पूरा संगठन उसके लिए प्रयासरत रहेगा।
जी।
वहाँ जो भी इस प्रकार से वो हटाया जाएगा अनावश्यक जगह, वो जो भी राजनीतिक लोग हैं, जनप्रतिनिधि लोग हैं, उन सबसे मिल करके बातचीत करके और जो भी होगा उसके लिए यदि और भी अधिक प्रयास करना पड़ेगा, यदि बातचीत से भी कोई मसला हल नहीं होता है उसके लिए तो हम अब बिल्कुल हमारे जो संगठन है वो पूरी तरह से तैयार है, हम उसके लिए पूरा संघर्ष करेंगे, पूरा जोर लगा देंगे।
जी। आपको एक बात और बता देना चाहता हूँ कि पूर्व मेयर यशपाल राणा ने भी इस पर बयान दिया। उन्होंने कहा था कि मैंने तो टेंडर भी करवा दिया था, लेकिन ये जो डीएम का मामला है इस पे जो लकीर आके अटकी है उसमें वो टेंडर कहीं ना कहीं खो गया है। गौरव गोयल जी से जब इसके बारे में बात की गई तो उन्होंने कहा कि मेरे संज्ञान में अभी ये मामला नहीं आया है, जब भी ये मामला मेरे संज्ञान में आता है तो वहाँ पर एकदम तुरंत कार्रवाई होकर मूर्ति स्थापना की जाएगी, भव्य मूर्ति का निर्माण किया जाएगा। इस पर क्या कहना है रजनीश शास्त्री जी का कि कब तक वो मूर्ति वहाँ पर लग जानी चाहिए, क्योंकि लोगों की जन भावना का सवाल है। सर।
मैं समझता हूँ बिल्कुल उन महापुरुषों की शक्ति है और जल्दी से जल्दी ये मूर्ति स्थापना हो जाएगी, मेरा ऐसा पूर्णतः विश्वास है।
जी। जी।
क्योंकि देखिए महापुरुषों की अवहेलना, उनका अपमान कतई बर्दाश्त नहीं किया जाएगा। ये सब चीज़ें जनप्रतिनिधि भी समझते हैं, हाईकमान भी समझता है, शासन प्रशासन सब समझता है, लेकिन कहीं ना कहीं ये जो भी जिस प्रकार की राजनीति हुई है तो उस प्रकार की राजनीति नहीं होनी चाहिए।
जी। जी।
और मैं समझता हूँ बहुत ही जल्दी चंद्रशेखर आज़ाद जो कि हमारे अनुकरण ब्राह्मण समाज के निश्चित रूप से प्रमुख है और इन्होंने अपने प्राणों की बलि दे दी देश के लिए, कुर्बानियाँ दे दी, उनके परिवार ने उस कठिन पीड़ा को सहा है, दुख को सहा है।
जी। जी। जी।
तो निश्चित रूप से हम उसके लिए प्रयास करेंगे और जल्दी से जल्दी जो अपना उनका पहले वाला स्थान है उसी पर पूर्ववत वो रखी जाएगी, ऐसा हमें लगता है, विश्वास है हमें पूरा।
चंद्रशेखर आज़ाद, मैंने आपको पहले भी कहा था कि युवाओं का आदर्श हैं, उनके दिल में वो रहते हैं, क्योंकि अगर आज हम यहाँ बैठे हैं तो चंद्रशेखर आज़ाद जैसे लोगों की ही then है, क्योंकि उन्होंने लड़ाई लाठी से नहीं गन से लड़ी थी, क्योंकि उस टाइम का जो टाइम था वो यही था। और मैं आपको बता देना चाहता हूँ जल्दी ही वहाँ पर मूर्ति निर्माण होने वाला है और पूरी रुड़की वहाँ पर आए, एकत्रित हो और सबको सम्मान दे। नितिन कुमार, Roorkee Hub से।